हेई वरिवान वेल्कम बैक टू मैं चैनल और कैसे वाप आई होप आप लोग अच्छे होंगे आज मैं आपके साथ रिभी शेयर काने वाले हैप्टो ग्लोबिन सीरफ की यह सीरफ के क्या यूजस है इसको कब और कैसे लिए इसके क्या नुकसान हो सकते यह सब की जानकर यह दो यह पिडियो में होने वाली है विडियो के लास्तिक बने रहेगा वीडियो हों तो वीडियो को लाइकक जरू कीज़ेगा चैनल को सब्सक्राइब फेस में सुजन रहती हो एनमिया की प्रॉब्लम हो बॉडी में डिफिजनसी की प्रॉब्लम हो डाइट की थूरू आईरण की इंटेक कम हो रही हो पाईटमीन वी-9 की कमी हो प्रेगनेंसी दोरान बी डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं जादतर लेडिस में बहुचे होने के बाद हेमगलोविन की कमी हो जाती है हेमगलोविन को बढ़ाने के लिए ये सिरफ का यूज़ कर सकते हैं इसमें में यूज़ किया गया है आईरेन फॉलिक एसिटी मिथाइक लोबलामिन आईरेन से बॉड़ी में ऑक्सिजन को सही तरह से पहुचाने भी हेल्प मिलती है इ अगर आईरेन बॉड़ी में सही मात्रा में हो तो किसी भी तरह का जोट जल्दी से ठीक हो जाता है आईरेन से इमिन्टी भी मजबूत बनती है फॉलिक एसिट को बाइटमिन B9 का रूप भी माना जाता है ये बॉड़ी में न्यू रेडरी ब्रॉड सेल को बनने में हेल्प करता है फॉलिक एसिट की सबसे ज्यादा प्रेगनन लेडिस को जरूरत होती है नैचरली तरीके से फॉलिक एसिट को ले सकते हैं हरी पतेदार सबजी अफॉल सारेड रिमोंफली साबुद अनाज अंडा ये सब में फॉलिक एसिट पाए जाता है मीथाइल कुरबला भी इ इसको लेना कैसे है तो पहले इस सीरफ को अच्छे से से कर ले उसके बाद इसे आप दिल में दो बार सुबह साम खाना खाने के बाद ले सकते हैं दसे मिल करके दिल में दो बार पानी के साथ ले सकते हैं साइड रिफिट की बात करते हैं इसको कोई साइड रिफिट नहीं ह करें यह दॉक्टर के रीन से इसे वाइड कर सकते हैं तो यह है during लग तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब